Hello and welcome to my channel. Last video में हमने बात करी थी कि Raingauge को, Raingauge से हम Rainfall को कैसे मेजर करते हैं और Raingauge के जो डेटा हमें मिलता है, Raingauge से जो डेटा मिलता है उससे हम Rainfall intensity और Rainfall के ड्यूरेशन, डेप्थ के बारे में कैसे मालूम करते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे कि Raingauge को कहाँ सेटअप करना है और क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए हमें Raingauge को सेटअप करने के लिए। इससे पहले हम Rainfall intensity के बारे में डिस्कस कर रहे थे लास्ट वीडियो में। तो Rainfall intensity के हिसाब से Rainfall को डिफरेंट टाइप्स में डिवाइड किया गया है। तो बेस्ड ऑन Rainfall intensity अगर हम टाइप्स के बारे में बात करें तो तीन टाइप में डिवाइड किया गया है Rainfall को। लाइट रेन, यहाँ पे intensity है, अगर intensity less than 2.5 mm per hour है तो फिर ऐसी Rainfall को क्या कहा जाएगा, लाइट रेन। फिर अगर intensity 2.5 mm से ज़्यादा है और 7.5 mm से कम है, 7.5 mm पर आवर से कम है, तो इस तरीके की रेन को मॉडरेट रेन कहा जाएगा। और जब Rainfall की intensity 7.5 mm पर आवर से ज़्यादा हो जाती है तो इस तरीके की रेन को हम हैवी Rainfall कहते हैं। तो अब हम Raingauge को जो है, Raingauge के ज़रिए हमें ये सारी इंफॉर्मेशन मिलती है कि Rainfall की intensity क्या होगी और ये रेन किस टाइप की है। अब किस इलाके में किस तरीके की Rainfall हो रही है, हैवी Rainfall हो रही है कि लाइट Rainfall हो रही है, ये सारी चीज़ें हमें कंसीडर करनी पड़ती हैं जब हम Raingauge को सेटअप करते हैं। तो सबसे पहले Raingauge को सेटअप करने के लिए सबसे पहली रिक्वायरमेंट ये है कि हमारा जिस साइट पे हम Raingauge को इंस्टॉल कर रहे हैं, जिस लोकेशन पे हम Raingauge को इंस्टॉल कर रहे हैं, वो लेवल्ड होना चाहिए। लेवल्ड सरफेस पे हम करें Raingauge को। ये साइड स्लोपिंग नहीं होनी चाहिए बल्कि लेवल्ड होनी चाहिए। अगर इन केस हिली रीजन्स में आपको जो है लेवल्ड सरफेस नहीं मिल पा रहा है तो किसी भी हालत में ऐसा नहीं होना चाहिए कि प्रीवेलिंग विंड जो है उसके डायरेक्शन में यानी जिस विंड की वजह से Rainfall हो रही है उसके डायरेक्शन में अगर स्लोप फॉल कर रहा है, स्लोप फॉल कर रहा है तो उस डायरेक्शन में हमें कभी Raingauge नहीं लगाना है। थर्ड पॉइंट ये है कि जो Raingauge है हमारा उसको ज़मीन से बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं रखना है और ना ही इतना नीचे रखना है कि उसके अंदर स्प्लैशेज आए, ऑप्टिमल हाइट पे रखना है। ये हर जगह लोकेशन के हिसाब से चेंज होगा, Rainfall की intensity के हिसाब से। स्प्लैश का मतलब जैसे ये Raingauge है आपका, है ना, और Raingauge आपका ये इंस्टॉल्ड है। अब यहाँ पे बारिश हो रही है, हैवी intensity है, सरफेस से पानी टकराने के बाद इसके अंदर अगर आ जाता है, ये रेन ड्रॉप अगर स्प्लैश के बाद इस Raingauge में आ जाएगा तो यहाँ पे जो हमारी Rainfall रिकॉर्ड जो होगा उसमें डेप्थ ज़्यादा आएगी। तो स्प्लैशेस जहाँ पे होंगे, स्प्लैश को अवॉइड करने के लिए हमें इसको थोड़ा सा ग्राउंड से रेज कर देना चाहिए Raingauge को, लेकिन इतना ज़्यादा रेज ना करें कि यहाँ से आने वाली विंड्स जो हैं वो इसके अंदर टर्बुलेंस पैदा करें, क्योंकि ये विंड के डायरेक्शन में ऑब्स्ट्रक्शन होगा, विंड के लिए ये ऑब्स्ट्रक्शन का काम करेगा तो इसमें टर्बुलेंस आएगा। तो ये टर्बुलेंस अवॉइड करने की भी ज़रूरी है, इसलिए हमें ऑप्टिमल हाइट पे रखना चाहिए ताकि स्प्लैशेस भी मिनिमम हो और टर्बुलेंस विंड की वजह से अगर आप हाइट बढ़ा रहे हैं वो भी मिनिमम हो। जहाँ ये ऑप्टिमल दोनों कंडीशंस मिलेंगी उस हाइट पे हम इस Raingauge को लगाएंगे। फोर्थ कंडीशन क्या है कि थर्ड हाइट से रिलेटेड हो गई। फोर्थ कंडीशन ये है कि ओपन एरिया होना चाहिए। ओपन एरिया कितना मिनिमम 5.5 मीटर बाय 5.5 मीटर का ओपन एरिया। और फिफ्थ कंडीशन ये है कि जो नियरेस्ट ऑब्जेक्ट है उससे कम से कम ऑब्जेक्ट की हाइट के ट्वाइस डिस्टेंस होना चाहिए या फिर 30 mm का डिस्टेंस हो। यानी कि अगर इस लोकेशन पे आपका Raingauge है और कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे एच हाइट का है तो ये जो डिस्टेंस है ये कम से कम 2h होना चाहिए या फिर ये डिस्टेंस इस Raingauge से 30 मीटर से ज़्यादा की दूरी पर हो। ये ये प्रिकॉशन आपको लेना पड़ेगा ताकि आपका Raingauge के जो रिकॉर्ड है वो अफेक्ट ना हो।
तो ये सारे प्रिकॉशंस आपको Raingauge को सेटअप करने के दौरान लेने चाहिए। और अगर किसी वजह से आपको Raingauge को, अपना Raingauge यहाँ पे था, इसको शिफ्ट करना पड़ रहा है, तो जब आप शिफ्ट कर रहे हैं तो यहाँ का Rainfall रिकॉर्ड और इसकी ज्योग्राफिक कंडीशन, इसकी क्लाइमेटिक कंडीशन, इस लोकेशन की क्लाइमेटिक कंडीशंस, ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड में लेनी चाहिए, ताकि यहाँ पे जब हम Raingauge सेटअप करें नई जगह पे और वहाँ पे और यहाँ के क्लाइमेटिक कंडीशंस में कुछ डिफरेंस है या जो है एलिवेशन में कुछ डिफरेंस है, तो उसको हम अकाउंट में ले सकें। Thank you for watching our video. Please subscribe to the channel. In the next video we will discuss about areal extent of rainfall, how to measure areal extent of rainfall and Raingauge density. Thank you.